तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेस्टर्न चालुक्य यानी चालुक्य ऑफ कल्याणी के बारे में। तो देखिए, इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुका हूँ। एक बनाई थी मैंने बादामी चालुक्य, एक बनाई थी मैंने इसके ऊपर वीडियो ईस्टर्न चालुक्य या चालुक्य ऑफ वेंगी के ऊपर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। सो फ्रेंड, चलिए शुरू करते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात है। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये कल्याणी है कहाँ पे? कल्याणी है कर्नाटक में, ठीक है, यानी कि कर्नाटका में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप ये याद रखिए, कर्नाटका में है। आप देखिए कैसे कल्याणी कैसे कर्नाटका, जैसे बादामी जो था वो भी कर्नाटका में, कल्याणी भी कर्नाटका में, यानी कि वेस्टर्न चालुक्य कर्नाटका में थे और बादामी भी कर्नाटका के थे। लेकिन जो ईस्टर्न चालुक्य थे वो कहाँ के थे? वो आंध्र प्रदेश के थे। देखिए, after the Chalukya of Badami were destroyed by Danti Durga, they revive after two centuries in around 972 to 73 AD। अब देखिए यहाँ पे क्या आती है बात कि जो चालुक्य ऑफ बादामी है उसे डिस्ट्रॉय किया गया था दंती दुर्ग के द्वारा। अब दंती दुर्ग है कौन? दंती दुर्ग है राष्ट्रकूट, यानी कि जो राष्ट्रकूट का जो राजा था, जो राष्ट्रकूट का चीफ था, ठीक है, राष्ट्रकूट जो है उसका चीफ है ये दंती दुर्ग। उसने क्या किया था कि चालुक्य ऑफ बादामी जो है उसे हरा दिया था, उसे ख़त्म कर दिया था दंती दुर्ग ने। अब देखिए, जो चालुक्य ऑफ बादामी जब ख़त्म हुआ उसका ही पुनर्जन्म या उसका ही सेकंड पार्ट हमें देखने को मिलता है वेस्टर्न चालुक्य या चालुक्य ऑफ कल्याणी में, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि देखिए, जब चालुक्य ऑफ बादामी ख़त्म हो जाता है, ख़त्म किया जाता है दंती दुर्ग के द्वारा, फिर से ये रिवाइव होता है एक नए नाम से वेस्टर्न चालुक्य या चालुक्य ऑफ कल्याणी के द्वारा। कब होता है? लगभग दो शताब्दी या टू सेंचुरी के बाद, अराउंड 972 से 73 एडी के बीच में, ठीक है फ्रेंड्स। तो 972 या 973 एडी, इसका मतलब है तिहत्तर, नौ सौ तिहत्तर एडी, यहाँ पे 973, तो ये कहते हैं कि यहाँ पे ये हुआ होगा ऐसे, ठीक है। तो उसके बाद देखिए, This was known as Chalukya of Kalyani and is supposed to have the same genealogy as those who those of the previous mighty Chalukyas, though this is disputed. अब देखिए इन्हें चालुक्य कल्याणी कहा जाता है और यह भी माना जाता है कि ये सेम वैसा ही थे जो इनके पहले चालुक्यास थे। यानी कि देखिए जो चालुक्य ऑफ बादामी है, जो चालुक्य वंश ओरिजिनल जो वंश था, उसके बाद जो उन्हीं का रिवाइवल हुआ था चालुक्य ऑफ कल्याणी के रूप में, ऐसा माना जाता है। अब देखिए this was establish by Tailapa two. Tailapa two जो है उन्होंने वेस्टर्न चालुक्य जो है या चालुक्य ऑफ कल्याणी है इसकी शुरुआत की थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था चालुक्य ऑफ बादामी जो है वो किसने बनाया था, पुलकेशन वन ने। उसके बाद इसमें जयसिम्हा भी है, लेकिन पुलकेशन वन इसके टू फाउंडर थे बादामी के। उसके बाद जब हम ईस्टर्न चालुक्य हमने पढ़ा था, उसका मैंने आपको बताया था कि जो कुब्जा विष्णुवर्धन है वो उसके फर्स्ट राजा थे। ऐसा ही देखिए जो वेस्टर्न चालुक्य हैं इसके तैलप जो टू है इसके पहला राजा है। ये कौन थे तैलप टू? ये देखिए तैलप टू थे फिडेटरी। फिडेटरी होते सामंत। सामंत या फिडेटरी का मतलब होता है कि वो पर्सन जो किसी राजा के अंडर रह के उसके लिए टैक्स वगैरह इकट्ठे करता है, वो है फिडेटरी। मान लीजिए कि एक राजा है, जैसे मान लीजिए फिडेटरी ऑफ द राष्ट्रकूट। अब देखिए तैलप टू जो कौन है वो थे फिडेटरी थे राष्ट्रकूट के। अब राष्ट्रकूट का देखिए बहुत ज़्यादा शासन, बहुत ज़्यादा इसका जो राजपाट है किंगडम में फैला हुआ है, तो राजा के बस की ये बात नहीं है कि वो सभी जगह जाके खुद ही वहाँ से टैक्स इकट्ठा करे। वो क्या करते हैं, टैक्स इकट्ठा करने के लिए अपने जो चीफ होते हैं या बंदे होते हैं उनको लगा देते हैं, ठीक है। तो टैक्स इकट्ठा होने के बाद क्या होता है, वो राजा को दिया जाता है। अब तैलप टू कौन था, ये अंडर थे राष्ट्रकूट के, फ्यूडेटरी थे जो उनका टैक्स इकट्ठा करके देते थे। तो इसने ही राष्ट्रकूट को ख़त्म करके तो इसने फिर से वेस्टर्न चालुक्य की शुरुआत कर दी। उसके बाद देखिए for 200 year they remain in conflict with the Cholas and also the eastern Chalukya of Vengi. अब देखिए लगभग 200 सालों तक इनका कन्फ्लिक्ट रहा था चोल के साथ और चालुक्य ऑफ वेंगी के साथ, यानी कि चालुक्य ऑफ वेंगी और जो चोल है 200 सालों तक इनके साथ आपस में कन्फ्लिक्ट या विवाद रहता था। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट आता है the Hoysala empire finally destroyed them in twelfth century. आपको पता है कि हर कोई जो चीज़ है वो एक जगह नहीं रहती। आप देखिए जहाँ पे राजा अशोक ने इतना राज किया था, अब देखिए यहाँ पे जो इंडिया की जो पोजीशन है वो कहाँ पे है। अब जहाँ पे राजा का काम ख़त्म हो गया, यहाँ पे गया प्रधानमंत्री है, यानी कि जगह वही की वही है, चाहे किसका बहुत ज़्यादा राजपाट रहा हो, बहुत ज़्यादा किंगडम रहा हो, उसका एंड तो होता ही है। तो यहाँ पे होयसाला एम्पायर ने क्या किया, ट्वेल्थ सेंचुरी में वेस्टर्न चालुक्य या चालुक्य ऑफ कल्याणी को ख़त्म कर दिया, पूरी तरह से डिस्ट्रॉयड कर दिया। The empire of Chalukya of Kalyani is also known as Western Chalukya empire. अब देखिए इसे वेस्टर्न चालुक्य एम्पायर भी कहते हैं, ये तो बताइए। The empire has a great contribution in the modern Kannada literature and Sanskrit literature. अब देखिए ये जो एम्पायर है, जो वेस्टर्न चालुक्य, चालुक्य ऑफ कल्याणी है, इनका कन्नड़ लिटरेचर में और संस्कृत लिटरेचर में बहुत बड़ा अहम योगदान है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आज का जो मॉडर्न कन्नड़ लिटरेचर है, इसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन या संस्कृत लिटरेचर में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है, वो है वेस्टर्न चालुक्य या चालुक्य ऑफ कल्याणी का। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। आप देखिए वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको उतना करवाया जाए जितना आपका एग्ज़ाम में क्वेश्चन आसानी से बन जाए। तो तभी आपको मैं यहाँ पे देखिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ताकि आप उसे अच्छे से याद रख सकें और उस पॉइंट को अच्छे से याद रखें कि ताकि आपको एग्ज़ाम में कहीं पे दिक्कत ना आए। इसके राजाओं के बारे में, जो वेस्टर्न चालुक्य के जो राजा थे उनके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि जो टैलप, टैलपा टू जो थे वो इनके पहले राजा थे। इन्होंने शुरुआत की थी कल, चालुक्य ऑफ कल्याणी की। इनका शासनकाल रहा था इनका 957 से नाइन्टी नाइन नाइन सेवन के बीच में। देखिए कंट्रीब्यूशन देख लेते हैं इनका क्या है यहाँ पे। He assumed the title of Trailokya Malla, ठीक है, या त्रिलोक्य माला, नूरमदी तली पपा और सत्यश्रेया कुल तिलका। तो ये इनको जो है, जो थी, जो इनको उपाधियाँ मिली, यानी कि देखिए नूरमदी तैलप, सत्यश्रेया कुल तलिका और त्रिलोक्यमला, ये इनको यहाँ पे क्या मिला, इनको टाइटल मिला, उपाधि मिली। देखिए टी से टैलप और टी से ट्री, त्रिलोक्य माला। तो क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ जाए तो ये आप आसानी से कर सकते हैं। आप देखिए इसको आसान, आसानी से याद करने का तरीका क्या है, टी से तैलप, टी से त्रैलोका या नर्मदी तैलप, ये भी तैलप से हो गया। आप देखिए टी से पहले एस आता है, एस का मतलब सत्यश्री कुल्य तलिका, ठीक है, तो ये भी किससे रिलेटेड है, ये रिलेटेड है तैलप से। तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं अपने तरीके से भी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सत्यश्रेया। सत्यश्रेया देखिए इनका टाइम पीरियड था 997 से one zero one double zero eight, यानी कि नौ सौ सत्तानवे ईस्वी से एक हज़ार आठवीं ईस्वी तक। कंट्रीब्यूशन देखें इनका, रेफर टू एज सतीगा और सतिगा और इरीवाबेडंगा, इरीवा बेडंगा, देखिए नाम कितने यहाँ पे कंफ्यूजिंग से हैं, के रूप में सम्मानित किया गया। और and assume the title of Akala Varsha, Ankalak Charita और सहस भीमा के रूप में इन्हें क्या मिली, उपाधि मिली, टाइटल मिला। अब देखिए जहाँ पे बात आती है उपाधियों की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके नाम इतने मुश्किल हैं याद करने के लिए, तो यही एग्ज़ाम में आते हैं कि कौन से राजा को कौन सी उपाधियाँ दी हैं। तो आपको एग्ज़ाम में क्वेश्चन बोल लेते हैं ना, एक पास एक, एक तरफ आपको लिस्ट दे देते हैं वो, जैसे लिस्ट दे दी यहाँ पे राजा का नाम, यहाँ पे टाइटल का नाम, तो आपको ये ढूंढना होता है कि कौन सी उपाधि किस राजा को दी गई है। तो अगर आप वो करेंगे, कैसे कर पाएंगे अगर आप उसे अच्छे से करेंगे तो। तो देखिए यहाँ पे ये टाइटल है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इनके टाइटल के नाम ये याद रखिए। उसके is the great Kannada poet Ranna who compared his patron favourably to the Pandav prince Bhim for his strength and valour in his epic poem Sahaj Bhima Vijay. अब देखिए यहाँ पे जो सत्यश्रेय हैं, उन्होंने देखिए जो कन्नड़ जो लिटरेचर के जो महान कवि थे जिनका नाम था राणा, तो देखिए इन्होंने उनके बारे में उनका उल्लेख करते हुए यहाँ पे उनका उल्लेख किया यहाँ पे। तो देखिए जो महान कवि जो राणा थे, उन्होंने देखिए ये कहा है कि जो सत्यश्रेय जो है वो उनको वैसे संरक्षक या उनको वैसे वो फेवर करते हैं या उनको वो वैसे, अ, रखते हैं, उनको सुरक्षा प्रदान सिक्योरिटी देते हैं कि जैसे जो पांडव के जो राजकुमार थे ना भीम, आप देखिए जैसे जो पांड जो भीम थे पांडव में, जैसे हम जैसे महाभारत पढ़ते हैं, महाकाव्य जो महाभारत है उसमें जो भीम है जो पांडव राजकुमार है उसकी जो तुलना की है, यानी कि देखिए जहाँ पे जो राणा है उन्होंने सत्यश्रेय की तुलना किससे की है, महाभारत के भीम से। ठीक है, उन्होंने ये बताया है कि ये ऐसे राजा है, इन्होंने भीम के जैसे उनको संरक्षण या उनको, अ, सिक्योरिटी दी है। उसके बाद देखिए ये इन्होंने कहाँ पे लिखा है, ये उनकी महाकाव्य जो कविता है, जो महाकाव्य, अ, जिसे हम कहते हैं एपिक पोएम जो है, उसमें बताया, उसका नाम है सहज भीमा विजय। और उसमें देखिए सहज भीमा विजय में उन्होंने, राणा ने सत्यश्रेय की ताकत के बारे में और उनकी वीरता के बारे में, यानी कि स्ट्रेंथ के बारे में उनको, उनके बारे में बताया कि वो कैसे थे। नेक्स्ट है Vikramaditya five one double zero eight से one zero one five. He was nephew of Satyashraya and had a very uneventful short reign. अब देखिए ये कौन थे, ये भतीजे थे सत्यश्रेय के और इनका जो टाइम पीरियड था बहुत ही छोटा था। नेक्स्ट आते हैं जयसिम्हा टू। जयसिम्हा टू देखिए कौन है, इन्हें जाना जाता है आल्सो नोन एज, ठीक है, आल्सो नोन एज जगद खमल्ला टू, जगत खमल्ला टू और मल्लिका मोड़ा के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। देखिए इनको इन नाम से भी जाना जाता है। UGC NET का एग्ज़ाम हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, इतना ही टफ क्वेश्चन वहाँ पे पूछते हैं। जयसिम्हा टू मतलब कि जगद कमल्ला टू, आप ये तो ईजी है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये भी रखना है कि मल्लिका मोड़ा के नाम से भी उनको जाना जाता है। तो क्वेश्चन एग्जाम में आपको ये पूछ सकते हैं, डायरेक्ट ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, आप ये चेक कर सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी। सो नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए सोम सोमेश्वर वरा वन, ठीक है। नेक्स्ट है सोमेश्वर वन। देखिए इनका जो टाइम पीरियड है वो है 1042 से 1068 तक, यानी कि 1042 से 1068 के बीच में जो इनका जो टाइम पीरियड था जो था सोमेश्वर वन का। तो देखिए आल्सो नोन एज अहावा मल्ला और त्रिलोक मल्ला, तो इनको देखिए ये भी कहा जाता है, इनको अहावा मल्ला और त्रिलोक मल्ला के नाम से भी जाना जाता है। He patronized the Kannada language scholar Shridharacharya who wrote Jataka Tilaka. ये कब लिखी थी? 1049 एडी में। The earliest available work on astrology in the language. अब देखिए उन्होंने कन्नड़ भाषा के जो विद्वान हैं, जो कन्नड़ भाषा के देखिए जो स्कॉलर है श्री धराचार्य, ठीक है, जो श्री धराचार्य हैं, जिन्होंने भाषा में देखिए जिन्होंने क्या किया था कि जो लैंग्वेज है, जो देखिए जो भाषा है उसमें देखिए ज्योतिष के ऊपर जल्दी से जल्दी जो होता है ना एक वर्क होता है जिसको कहते हैं जटाक तिलका लिखा था, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि देखिए इन्होंने कन्नड़ भाषा के ऊपर क्या था, कन्नड़ भाषा के ऊपर देखिए जो महान कवि थे, जो महान जो विद्वान थे भाषा के, कन्नड़ भाषा के जो महान विद्वान थे श्री राधाचार्य, ठीक है, इनके टाइम पीरियड पे उन्होंने ये लिखा था। सोमेश्वरा टू, नेक्स्ट है सोमेश्वर टू, 1068 से 1076 के बीच में आए थे। His reign was full of civil war and conflict. देखिए इनके टाइम पे क्या था, सिविल वॉर हुई थी और बहुत ज़्यादा विवाद हुए थे आपस में। नेक्स्ट है विक्रमादित्य सिक्स। तो देखिए यहाँ पे 1076 से वन, डबल वन ट्वेंटी सिक्स यानी कि एक हज़ार छिहत्तर से ग्यारह सौ छब्बीस के बीच में इनका टाइम पीरियड है।
His reign is marked with the abolishment of the Saka era and the start the Chalukya Vikram era. अब देखिए इनके टाइम पे क्या था, इनके टाइम पे देखिए कि इनके टाइम जो इनका टाइम पे इनको जाना जाता है कि उस टाइम पे जो शक इरा है उसको हटा दिया गया था और उसकी जगह पे उन्होंने चालुक्य विक्रम इरा की शुरुआत की थी। तो क्वेश्चन आ सकता है बताइए कि जो चालुक्य विक्रम इरा है वो किस राजा ने स्टार्ट की थी, वो है विक्रमादित्य सिक्स। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। He assumed the title Paramidev और त्रिभुवन मला। अब देखिए इनके इन्हें टाइटल क्या मिला है, त्रिभुवन माला या परमीदेव। अब देखिए त्रिभुवन माला का मतलब होता है कि तीनों लोकों के स्वामी, ठीक है, तीनों लोग होते हैं ना, जैसे तीन लोग हमारे कौन से, जैसे धरती, आकाश, पाताल, तो ये क्या है, तीनों लोग हैं। इनका स्वामी किसे बोलते हैं, त्रिभुवन माला। ये किसे मिला है, विक्रमादित्य सिक्स को। Vijneshwar the noted jurist in his court who quote wrote Mitakshara a commentary on Yajnavalkya Smriti. अब देखें यहाँ पे क्या कि जो विजनेश्वर थे, विजनेश्वर ने क्या किया कि अपने दरबार के जो मशहूर जो जो मशहूर थे न्यायविद, ठीक है, न्यायविद थे, उनका नाम था मिताक्षरा को देखिए यज्ञवल्य स्मृति की एक टिप्पणी लिखी है। देखिए यहाँ पे क्या था, जो इनके जो दरबार में जो थे, ठीक है, जो इनके दरबार में जो थे, विजनेश्वर ने क्या किया अपने दरबार में जो मेन जो राइटर थे मिताक्षरा, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, एक स्मृति, एक आप कह सकते हैं कि एक याज्ञवल्क्य स्मृति लिखी। याज्ञवल्क्य स्मृति क्या होती है कि जैसे देखिए याज्ञवल्क्य स्मृति किसके ऊपर बेस्ड थी, ये हिंदू फैमिली लॉ के ऊपर बेस्ड थी। नेक्स्ट है, he built the Mallikarjun temple, the Mahadev temple, the कैताभेश्वरा temple and Kaileshwara temple. अब देखिए मल्लिकार्जुन टेम्पल है, महादेव टेम्पल है, कैताभेश्वर टेम्पल है और कालेश्वर टेम्पल है, इन्होंने इनका निर्माण किया था। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में कि कौन सा मंदिर किसने बनवाया था। उसके बाद देखिए सोमेश्वर थ्री, सोमेश्वर जो थ्री थे, तो इनका जो टाइम पीरियड है वो आता है डबल वन ट्वेंटी सिक्स, यानी कि उसके बाद डबल वन थर्टी एट, यानी कि इलेवन ट्वेंटी सिक्स से इलेवन थर्टी एट, ग्यारह सौ छब्बीस से ग्यारह सौ अड़तीस। He was noted historian, scholar and poet. अब देखिए इन्हें हिस्टोरियन, स्कॉलर और पोइट के रूप में इन्हें जाना जाता है उस टाइम के लिए। उसके बाद He authored the Sanskrit encyclopedic text Manasollasa, touching upon such topic as polity, governance, astronomy, astrology, rhetoric, medicine, food, architecture, painting, poetry and music. अब देखिए उन्होंने क्या किया था, उन्होंने देखिए कि एनसाइक्लोपीडिया, जैसे एक होता है ना, जैसे हम विश्वकोश कहते हैं, ठीक है, तो उन्होंने एक एनसाइक्लोपीडिया लिखा था, जैसे राजनीति है, जैसे पॉलिटिक्स है, गवर्नेंस है, एस्ट्रोनॉमी है, इसके ऊपर इन्होंने एक इंसाइक्लोपीडिया टेक्स्ट लिखा था। उसके बाद he assume the title as Sarvadanya Bhupa. अब देखिए इन्हें एक टाइटल दिया गया है, ठीक है, सर्वज्ञ भूप जिसे कह सकते हैं, सर्व सर्वधन्या भूप या सर्वज्ञ भूप भी कह सकते हैं। और इसको एक और टाइटल इन्हें मिला है भूलो कमला, ठीक है, भूलो कमाला और सर्वज्ञ भूप या सर्वधन्या भूप। तो इनके दो टाइटल मिला है। पहले जानते हैं कि सर्वधन्या भूपा का मतलब क्या होता है। इसका मतलब है the king who knew everything, यानी कि जो राजा सब कुछ जानता है उसे कहते हैं सर्वज्ञ भूप। उसके बाद भूलोकमाला का मतलब क्या है, the king who is lord of all living being, यानी कि जितने भी जिंदा प्राणी हैं, जितने भी जिंदा व्यक्ति हैं, जितने भी जिनमें सांसें हैं, उन सभी का स्वामी, उन सभी का किंग कौन है, तो उसको कहते हैं भूलोक माला। तो देखिए टाइटल का मतलब ही आपको ये पूछ सकते हैं कि बताइए कि भूलोक माला का मतलब क्या होता है, तो आपको ये आना चाहिए एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा जगत केमल द्वितीय या जगदा कमला टू। तो इनका टाइम पीरियड था 1138 से 1151, यानी कि 1138 से 1151। His rule saw the slow decline of the Chalukya Empire with the loss of Vengi. अब देखिए इनके शासनकाल में क्या था कि वेंगी के साथ साथ क्या हुआ, देखिए वेंगी का नुकसान तो हुआ ही था, इनके साथ साथ देखिए चालुक्य जो साम्राज्य था, जो चालुक्य एम्पायर था, वो धीरे धीरे क्या था, वो इनके हाथ से छूट रहा था, इनकी धीरे धीरे वो पतन की ओर बढ़ रहा था, वो डिक्लाइन की ओर जा रहा था। तो इनके शासनकाल के दौरान क्या था, देखिए जो चालुक्य जो डायनेस्टी है वो धीरे धीरे क्या थी, वो डिक्लाइन की ओर जा रही थी। He patronized Kannada Gramin Nagavarman two who wrote Kavya Volkhana, Karnataka Bhasha Bhushana and Jagatmalla two who wrote Sanskrit Sangeeta Chudamani on music. अब देखिए इन्होंने यहाँ पे क्या लिखा है, देखिए इन्होंने क्या किया था कि जो कन्नड़ व्याकरणविद हैं, यानी कि जैसे देखिए कन्नड़ जो ग्रामरवादी हैं, जो ग्रामीणियन ग्रामीण हैं, नागवर्मा टू, उनका संरक्षण किया। संरक्षण ऐसा होता है कि इनके दरबार में वो ग्रामीरियन थे, ठीक है, नागवर्मा टू ये इनके अंडर रहते थे। इनकी जो नागवर्मा थे वो जगतमेला टू के अंडर थे। वो कौन थे? वो एक व्याकरणविद थे, यानी कि वो ग्रामेरियन थे। तो उन्होंने देखिए क्या लिखा था उन्होंने, उन्होंने काव्यालोकन लिखा था, कर्नाटक भाषुशाना लिखा था उन्होंने। उसके बाद जगत मेला द्वितीय ने देखे जो टू थे उन्होंने संगीत के ऊपर संस्कृत संगीत चूड़ामणि लिखा। यानी कि देखिए जो नागवर्मा में, जो नागवर्मा थे उन्होंने इनका संरक्षण तो किया, साथ में उन्होंने नागवर्मा ये चीज़ें लिखी, लेकिन जगत कमेल जो टू थे उन्होंने क्या किया था, संगीत यानी कि म्यूज़िक के ऊपर क्या था, संस्कृत में संगत चूड़ामणि लिखा था। तो नेक्स्ट है तैलपा थ्री। तैलपा थ्री का देखिए जो टाइम पीरियड है वो है 1151 से 1164। तो देखिए इनका कंट्रीब्यूशन भी यहाँ पे हम देख लेते हैं। His ruled his rule saw the beginning of the end of the Chalukya empire. अब देखिए जो इनका शासनकाल था, जो इनका जो शासन था, जो इनका एम्पायर था, उस टाइम टाइम पे क्या था कि चालुक्य एम्पायर का पतन होना या उसका डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गया था। उसके बाद he was killed by Hoysala Veera Narasimha in 1162। अब देखिए ग्यारह सौ बासठ में, ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में 1162 में होयसाला वंश के जो राजा थे वीर नरसिम्हा, उन्होंने तैलप तृतीय को या तैलप थ्री को मार दिया था। उसके बाद देखिए, देखिए जो चालुक्य वंश है उसका खात्मा होयसाला वंश ने किया था, जो आपको मैं पहले स्टार्टिंग में बता चुका हूँ। जगत कमला थ्री ये 1163 से 1183 तक रहते हैं। इनका कंट्रीब्यूशन देखिए, his rule was completely overshadow by the emergence of the southern Kalachuri under Bijjal two who took control of Basa Kavalya. अब देखिए यहाँ पे क्या था कि जो जगत कमला थ्री के बारे में देखिए, जो इनका जो पूरा शासन था, यानी कि जो इनका पूरा जो टाइम पीरियड था, उसको पूरी तरह से देखिए जो दक्षिण का, जो साउथ इंडियन का जो कलुचरी है, वहाँ पे वो उदय होना शुरू हो गया। यानी कि देखिए दक्षिण में क्या था, कलुचरी वंश की स्टार्टिंग हो गई थी, जिसकी वजह से क्या हुआ कि ये पूरी तरह से इसके ऊपर इफेक्ट पड़ा वेस्टर्न चालुक्य के ऊपर। तो देखिए जो कि पहले बीजावल्या द्वितीय के अधीन थे, यानी कि जो पहले बीजावल्य के अधीन थे, उसके बाद देखिए उन्होंने क्या किया था, बसव कल्याण पर अधिकार किया। अब देखिए इनका टाइम पे क्या था कि जो कलुच्य, जो कलुचरी जो थे दक्षिण में, वो धीरे धीरे वो आगे बढ़ रहे थे। उन्होंने क्या किया, पहले वो बीजावल्या टू के अंडर थे, फिर बाद में उन्होंने क्या किया कि बसव कल्याण पर उन्होंने अधिकार कर लिया। तो जिसका नुकसान सीधे सीधे किसको हुआ, चालुक्य ऑफ कल्याणी को। सोमेश्वर फोर, ये ग्यारह सौ चौरासी से बारह सौ के बीच में है। He was the last king of the Western Chalukya empire. देखिए ये वेस्टर्न चालुक्य एम्पायर के लास्ट किंग थे। He manage to capture Basava Kalyana. देखिए यहाँ पे अब लास्ट राजा आते हैं सोमेश्वर फोर। इनका टाइम पीरियड है ग्यारह सौ चौरासी से बारह सौ ईस्वी के बीच में। He was the last king of the Western Chalukya empire. तो देखिए वेस्टर्न चालुक्य एम्पायर के लास्ट राजा थे। He manage to capture Basava Kalyana. इन्होंने बसवा कल्याण जो कलचुरी चेदी वंश के अंडर आ गया था उसको अपने कब्जे में कर लिया। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये चीज़ काट दो, ये तो हम कर चुके हैं, इसका यहाँ पे आगे लिखा हुआ है briefly but failed to prevent feudatories like the Sena, Hoysala and the Kakatiya dynasty for complete from completely overwhelming the Chalukya empire by twelve hundred. अब देखिए पहली बात तो है कि इन्होंने बसव कल्याण के ऊपर तो कब्जा अपना कर लिया, लेकिन जो यहाँ पे सेना है, जो होयसाला ककातीय जो राजवंश है, जो अंपायर जो नए नए निकल के आ गए थे, तो देखिए ये कौन थे, ये सामंत थे, ये फेडेटरी थे। ठीक है, ये फेडेटरी थे, ये वो लोग हैं जो इन, जो पहले टैक्स इकट्ठा करते थे। अब देखिए जो ये निकल के सामने आए, इन्होंने क्या किया, बारह सौ ईस्वी तक क्या किया कि पूरी तरह से जो चालुक्य एम्पायर था उसको ख़त्म कर दिया। आप देखिए फेडेटरी जो है वो हमेशा ही एक राज्य को, एक एम्पायर को कमज़ोर बनाते हैं। होता क्या है देखिए कि जैसे आपको याद होगा कि जो गुप्ता वंश के फेडेटरी थे वर्धन वंश थे, यानी कि जो हर जो हर्षवर्धन के जो फादर थे वो गुप्ता वंश के अंडर जो थे वो वहाँ पे फेडेटरी थे। अब देखिए जैसे ही गुप्ता वंश का वहाँ पे डिक्लाइन हुआ तो उन्होंने उस मौके का फ़ायदा उठाते हुए जहाँ पे वो टैक्स इकट्ठा करते थे उस जगह का उन्होंने अपने आप को राजा घोषित कर दिया। तो होता यहाँ पे यही है कि जब भी कोई राजा होता है, उसका कोई फेडेटरी होता है, वो राजा बनता कैसे है, उसको पता है कि ये राज्य ख़त्म होने वाला है, ये एम्पायर ख़त्म हो जाएगा, तो वो क्या करते हैं कि उस एरिया के ऊपर अपना कब्जा कर लेते हैं। तो जिससे क्या होता है कि राजा तो ख़त्म हो ही रहा है, लेकिन वो फेडेटरी अपनी जगह को के ऊपर अपने आप को राजा घोषित कर देते हैं। तो ये था आज का लेक्चर। तो इसके बाद हम देखिए, इसके बाद हम करेंगे आर्किटेक्चर वगैरह जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो करेंगे, तो जिसके बाद ये हमारा ख़त्म हो जाएगा। सो आप इसे अच्छे से करिए। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।